उधर से यूँ घूमते हैं ताकि हम लोग एक दूसरे कैमरे में ना आए।
उसमें से एक ग्रुप जो है, जो आज़ाद पैनल है, उन्होंने रात को जब हम election के बाद वोटों की गिनती कर रहे थे तो उन्होंने वहाँ पर हुल्लड़बाजी की और वहाँ पर जो है वो बैलेट पेपर छीनने की कोशिश की। जो है वो गवर्निंग पार्टी के election के हवाले से जो बैलेट है उनकी काउंटिंग के लिए बैठे हैं। तो बैलेट्स की काउंटिंग करने से पहले मैं सब दोस्तों से इस दफ़ा हलफ लूँगा ताकि ये हम जो है ये साबित करें कि हम जो काउंटिंग कर रहे हैं वो बिल्कुल मेरिट के बेस पर कर रहे हैं। आप सब लोग हाथ खड़ा करके ये हलफ लेंगे कि मैं हलफ देता हूँ मैं हलफ देता हूँ कि मैं कि मैं बैलेटिंग बैलेटिंग की गिनती के दौरान गिनती के दौरान किसी किस्म की किसी किस्म की कोई धांधली कोई धांधली नहीं करूँगा।
यार वो फ्रेम में जाएंगे।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं वॉच टाइम्स, मैं हूं आपका मेज़बान Tahir Naseer. नाज़रीन, आज मैं दोबारा बात करूंगा national press club के होने वाले धांधली ज़दा इंतखाबात के ऊपर। आज मैं आपको दोबारा कुछ चेहरा दिखाऊंगा जो election कमेटी के चेयरमैन, नाम निहाद में उनको चेयरमैन कहूँगा, आसिम कदीर राना। उनकी थोड़ी सी असलियत आपको बताऊंगा। वो दावा तो बहुत कर रहे हैं, लेकिन उस दावे की हकीकत क्या है वो आपके सामने रखूँगा, क्योंकि जो जमहूरियत पर, ये जमहूरियत के अलमबरदार तो बने हुए हैं, लेकिन जमहूरियत पर शब खून मार रहे हैं चंद टकों की खातिर। क्योंकि मैंने कल के प्रोग्राम में कहा था कि आसिम कदीर राना जो सीनियर सहाफ़ी हैं, लेकिन उनको जब लगा कि उनकी रोटियां बंद हो जाएंगी तो उन्होंने election में ऐसी धांधली की और तारीख़ में पहली दफ़ा ऐसा हुआ कि national press club के जो इंतखाबात हुए हैं, गिनती के अमल में इस्लामाबाद पुलिस के जवानों को बिठाया गया, वो निगरानी करते रहे। और इस पूरी गेम में आईजी इस्लामाबाद एहसन यूनुस भी शामिल हैं, क्योंकि उनकी इजाज़त से इस्लामाबाद पुलिस के अहलकार press club की हदूद में घुसे और press club सहाफ़ियों का घर है। लेकिन आज मैं जो आईजी इस्लामाबाद की मिली भगत है वो भी आपको बताऊंगा। आसिम कदीर राना जो election कमेटी के चेयरमैन, नाम निहाद चेयरमैन है, उनके मुतल्लिक बताऊंगा। इससे कबल के मैं कुछ और बात करूं, और आज जब गवर्निंग बॉडी की नशिस्तों पर गिनती का अमल शुरू हुआ तो नाम निहाद चेयरमैन आसिम कदीर राना ने उस वक्त हलफ लिया और वीडियो भी बनाई। तो आसिम कदीर राना साहब, जब आप एग्जेक्टिव बॉडीज़ की जो गिनती का अमल था उससे पहले आपने हलफ क्यों नहीं लिया? क्योंकि आपके दिल में चोर है, क्योंकि आपने पैसे लेके ये यक तरफा काउंटिंग करवाई, यक तरफा नताइज का ऐलान किया। आसिम कदीर राना साहब, आपने एक वीडियो बयान जारी किया और उसमें आपने दावा किया कि आज़ाद पैनल वाले बैलेट बॉक्स उठाकर भागने की कोशिश कर रहे थे, छीनने की कोशिश कर रहे थे। नाम निहाद चेयरमैन साहब, आपके पास क्या उसका कोई वीडियो एविडेंस है? क्या आपके पास कोई ऐसे सबूत हैं कि जिससे आप ज़ाहिर कर सकें कि आज़ाद पैनल, आज़ाद जर्नलिस्ट पैनल वाले बैलेट बॉक्स उठाकर या उसको छीनने की कोशिश कर रहे थे? खुदारा चंद टकों की खातिर आप झूठ मत बोलें, क्योंकि नाम निहाद इलेक्शन कमेटी की जो चेयरमैन है, कल के प्रोग्राम में आपने आपको बताया कि वो press club के सेक्रेटरी भी रहे और वो इसी जर्नलिस्ट पैनल के उम्मीदवार भी थे। तो ये जो नाम निहाद चेयरमैन है, इन्होंने एक लेटर अब जारी कर दिया है और उस लेटर में टाइम बताया जा रहा है दो बज के पचास मिनट का। तो नाम निहाद चेयरमैन आसिम कदीर राना साहब, क्या आपको पहले इल्हाम हो चुका था कि ये काम होने लगा है? आपने वो लेटर तो ज़ाहिर कर दिया, उस पर टाइम भी आपने बता दिया, लेकिन आप ये बताएंगे कि वो लेटर कहाँ पे किसको दिया गया था? क्या आप वो टाइम बताना पसंद करेंगे किस टाइम आपने वो लेटर आईजी इस्लामाबाद को लिखा? क्या आप ये बताएंगे कि आईजी इस्लामाबाद को वो लेटर किस वक्त मौसूल हुआ? तो नाम निहाद चेयरमैन साहब, आपको जो national press club के election में है, जिसमें आपने यक तरफा नताइज का ऐलान किया और आपने ऐसे मुनज़्ज़म तरीके से धांधली की कि अब तो तमाम ग्रुप्स ने आपके इंतखाबात को, आपके गिनती के अमल को और आपके दीगर जितना भी आपने काम किया है उस हवाले से आवाज़ें बुलंद करना शुरू कर दिया। कोई खुदा का खौफ करें। हम लोग कहते हैं कि ये national press club है, लेकिन national press club के अंदर आप इतने मुनज़्ज़म तरीके से धांधली कर रहे हैं और आप ज़ाहिर बात है जो दूसरे पैनल्स थे उन्होंने भी अब आवाज़ें बुलंद करना शुरू कर दी हैं कि आसिम कदीर राना ने यक तरफा नताइज का ऐलान किया। क्या ही अच्छा होता कि अगर इस पूरे प्रोसेस में, ये जमहूरी प्रोसेस था, आप इसमें जो दूसरे मुखालिफ पैनल हैं उनके जो उम्मीदवार थे जिन्होंने गिनती करनी थी आप उनको भी बिठाते, लेकिन आपको जब मालूम हो चुका कि अब हाथ से रिज़ल्ट निकलता जा रहा है तो आपने पुलिस को बुला लिया। आसिम कदीर राना साहब, आप नाम निहाद चेयरमैन हैं, क्या आपने जब एग्जीक्यूटिव बॉडी की गिनती की उस वक्त आपने ये भी नोट किया होगा कि वहाँ पे आपने ही आगाह किया था सबको कि देखें अगर दूसरे पैनल वाले कोई जीत रहे हैं तो आपने सौ से डेढ़ सौ, दो सौ वोटों का मार्जिन देना है ताकि हम बता सकें कि हम लीड से जीते हैं। या खुदा का खौफ करें आसिम कदीर राना साहब, आप इस तरह का रिज़ल्ट अनाउंस करके पूरी दुनिया में, अब आप तो सहाफ़ियों के नाम पर भी दब्बा है, मुझे शर्म आती है कि आपने सिर्फ चंद टकों की खातिर इतना जमहूरी प्रोसेस ऐसे तरीके से सर अंजाम दिया जा रहा था। रात आठ बजे तक कुछ भी ऐसी चीज़ सामने नहीं आई, लेकिन जैसे ही बैलेट बॉक्स खुलते हैं और आपको मालूम होता है कि अब आपके नाम निहाद जो कायद हैं अफजल भट्ट साहब, अब यहाँ पे मेरा ये भी सवाल है कि आपके जो नाम निहाद कायद हैं अफजल भट्ट साहब, उनकी कोई एक तारीख़ी चीज़ बता दें। सोशल मीडिया के ऊपर आपके लोग कंपेनें तो बहुत चला रहे हैं, बहुत ज़्यादा तहरीरें गढ़ रहे हैं, लेकिन कोई एक चीज़ बता दें, कोई एक ख़बर ही बता दें, कोई एक ऐसी ख़बर बता दें कि जिस पे एक्शन हुआ हो। लेकिन आप चूँकि नाम निहाद election कमेटी के चेयरमैन हैं और आपने ये काम करना था। इसके अलावा आपको ये भी बता दें, बैलेट पेपर छीनने के हवाले से आपके पास क्या कोई एविडेंस है? खुदारा क्यों झूठ बोल रहे हैं? पूरी सहाफ़ती कम्यूनिटी के लिए आप एक धब्बा बन चुके हैं कि आपने ऐसे तरीके से सारा काम हो रहा था और एंड टाइम पे आपने ऐसा खेल खेला कि पूरी दुनिया आप पे थू थू कर रही है। आपको शर्म आनी चाहिए। आप दावे बहुत करते हैं, आप सीनियर जर्नलिस्ट बने हुए हैं, लेकिन एक जमहूरी प्रोसेस को आपने स्याह धब्बे में चेंज कर दिया। और आप क्या जवाब देंगे? ज़ाहिर बात है आप लोगों से मिलते हैं, उनको क्या जवाब देंगे कि national press club की तारीख़ में पहली दफ़ा हुआ कि election के दिन जब काउंटिंग काउंटिंग शुरू हुई तो आपने पुलिस को तलब कर लिया। दो बज के पचास मिनट पे आपके आपने जो लेटर जारी किया था उसके ऊपर टाइम दो बज के पचास मिनट है। तो बताइएगा कि वो दो बज के पचास मिनट पे अभी तो गिनती शुरू नहीं हुई थी और आप ये दावा भी कर रहे हैं अपनी वीडियो में कि जब गिनती हमने शुरू की, भाई गिनती आपने एक तरफा शुरू की थी। कब आपने गिनती शुरू की? आठ बजे election ख़त्म होता है, उसके बाद गिनती का मरहला शुरू होता है। आठ से लेके चार बजे तक आप सिर्फ गेमें खेलते रहें, किसी तरीके से आप अपने कायद अफजल भट्ट को जिता सकें। लेकिन ये सारा जो जमहूरी प्रोसेस है ये एक स्याह तारीख़ में बदल चुका है, क्योंकि election कमेटी के चेयरमैन आसिम कदीर राना साहब ने नोटों के ऊपर लेट गए हैं और उन्होंने कहा नोट आ रहे हैं, छोड़ें, election होते रहेंगे। आसिम कदीर राना साहब, आपकी वीडियो बयान में भी बहुत ज़्यादा मुतज़ाद है, आपके वीडियो बयान में आपकी बॉडी लैंग्वेज आपका साथ नहीं दे रही, आपके लेटर में जो तहरीर है वो आपका साथ नहीं दे रही। तो खुदारा इस तरह मत करें, क्योंकि ये एक माफिया है और press club का जो माफिया है इसको शिकस्त देना आसान नहीं है, लेकिन हम शिकस्त दे के रहेंगे। और जब तक ये election का प्रोसेस है, अब देखें इसमें जितने भी election कमेटी के जो लोग हैं वो तमाम चार तो वो लोग हैं जो जर्नलिस्ट पैनल के हैं, तीन वो लोग थे, एक आज़ाद जर्नलिस्ट पैनल का था, एक जागो का था और एक नेशनल जर्नलिस्ट पैनल का था। उन तीनों ने तो साइन नहीं किया, आपने साइन करके तो दो दो तीन तीन सौ का मार्जिन they दिया। फिर वो जो छियानवे बैलेट पेपर थे वो कहाँ पे गए? छियानवे बैलेट पेपर आपने कैसे जारी किए? हमें तो ये भी वो इतला मिल चुकी है कि आपने जो तीन बैलेट पेपर्स सौ सौ की जो कापी बनाई थी वो भी आपने दिए। क्या ये झूठ है? आप हलफ दे के कह दें, आप एक वीडियो बयान जारी कर दें और उसमें हलफ दें और अल्लाह को हाजिर नाजिर जानकर ये कह दें कि आपने इस election पर जो हुए हैं national press club में इसमें कोई धांधली नहीं हुई। लेकिन क्योंकि आप झूठे हैं, आप मक्कारी हैं, आप नोटों के एवज़ बिक बिक चुके हैं और उसके बदले आपने यक तरफा नताइज का ऐलान किया। अभी आहिस्ता आहिस्ता ये चीज़ें खुलती जाएंगी, अभी आप देखिएगा कि होता है क्या, क्योंकि आपने यक तरफा काउंटिंग करके यक तरफा नताइज का ऐलान करके एक उस ग्रुप को जितवा दिया है, जिस ग्रुप के ऊपर ऑलरेडी बहुत से लोग लबकुशाई करते हैं। ये वो ग्रुप है जिन्होंने जाली वोटर्स बनाए हुए हैं। क्या आपको मालूम नहीं, आप तो सेक्रेटरी भी रहे हैं, क्या आपको मालूम नहीं आप प्रोफेशनल जर्नलिस्ट हैं कि कौन जर्नलिस्ट है कौन जर्नलिस्ट नहीं है? लेकिन क्योंकि आपने बिकना था, आप बिक चुके हैं। आपने एक तरफा नताइज का ऐलान करना था, आपने कर दिया, लेकिन उन नताइज को पूरे पाकिस्तान क्या पूरी दुनिया में कोई नहीं तस्लीम कर रहा, क्योंकि नोटों के बदले जो नताइज आपने जारी किए हैं वो यक तरफा हैं। और आपकी और भी बहुत सी बातें हैं, क्योंकि इलेक्शन कमेटी के आप चेयरमैन थे, आप ये बता दें कि क्या तीन बुक्स आपने जो बैलेट बुक्स थी वो नहीं शाया करवाई थी? तो अभी तो आहिस्ता आहिस्ता देखें कि होता है क्या है, क्योंकि अभी शुरुआत है। और आसिम कदीर राना साहब आपको बताएंगे कि जिस तरह की आपने धांधली करवाई, सिर्फ ये बता दें कि दो बज के पचास मिनट उनतीस जनवरी में आपके लेटर के ऊपर टाइम लिखा हुआ, उस वक्त तो आप काउंटिंग ही नहीं शुरू की थी, तो क्या आपको इल्हाम हो गया था? अगले प्रोग्राम तक के लिए अपने मेज़बान Tahir Naseer को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।